सानिय सर पर भारत में पंचायती राज संद्राइब ऑर इनस्थाइन रणायक भूमिका निभाती हैं भारत में पंचायतों के सामाजटी राजनीतिक और आर्थिक जिंबिदारियां हैं और इनी जिंबिदारियों को पूरा करने के लिए पूरा करने के लिए बैठत क्यों तरह के लाब होते हैं जैसे जनसंचार, दिशा निर्देश, कार्य परचर्चा, समीक्षा, सूचनाओं का आदान प्रदान, निर्णह लेना, नय विचार, फ्राप्त करना, विवादों का समाधान आदी। हाला कि पंचायत की बैचक प्रभावी वा निर्णायक को इसके लिए कुछ बातों का ध्यान रखा जाना आवश्यक है, जैसे बैचक की सूचना, डुग-डुगी, ढोल, ड्रम या लाउट स्पीकर से लोगों को पहले ही देनी चाहिए, ड्राम पंचायत अपने कार्याले के स सूचना पट पर नोटिस चिपका कर या अन्य माध्यमों से भी आम जिनता को बैचक के बारे में बता सकती है, ध्यान रहे कि बैचक की सूचना देने का काम कम से कम पांच दिन पहले से शुरू हो जाना चाहिए, इसकी सूचना ग्राम के प्रमुख स्थानों पर चिपकाना चाहिए, बैचक को सभी लोग गंभीरता से लें, इसके लिए आवश्यक है कि अध्यक्षटा पंचायत का प्रधान ही करें, अगर सरपंच गाउं से बाहर हो गया या किसी कारणवश पंचायत नहीं आया हो तो उप सरपंच की अध्यक्षटा में ग्राम सभा की बैचक होन हैं ऐसे में दोनों की गैरहाजरी में कौन बैठक की अध्यक्षता करेगा ये पहले से ही तै हो जाना चाहिए एक प्रभावी बैठक के लिए जरूरी है कि इसमें बड़ी संख्या में लोग उत्साह के साथ भाग लें इसलिए बैठक में कम से कम एक्तिहाई सदस्यों को हिस् प्रफशेख है कि संचालन करता सामान्य शिष्टाचार का पालन करें जैसे बैठक के प्रारंभ में ही सभी सदस्यों का स्वागत करें बैठक का जो भी एजंडा है उसको सभी सदस्यों के सामने रखें अपनी बात रखते समय सभी उपस्त लोगों की तरफ देखकरी बात क चर्चा का पूरा खाका तयार करें। उठाए गए मुद्दों पर सदस्यों को संतुष्ट करने के लिए कदम उठाएं। चर्चा के दौरान किसी को बीच में नहीं टोकें। बैठक में क्या हो रहा है उसका रिकॉर्ड रखा जाना जरूरी है। इसके साथ ही बैठक के विशे से संबंधित आवश्यक कागज, फाइल, दस्तावेज और साक्षे आधी का रखा जाना भी आवश्यक है। प्रधान, द्वारा, आदेश दिये जाने पर बैठक की अधिसूचना, अनुपस्ति थी, शमायाचना तथा पिछली बैठक के कार्यों की रिपोर्ट पेश की जानी चाहिए। बैठक के दौरान कुछ बातों का विशेश ध्यान रखा जाना चाहिए जैसे वन्चित एवं दलित वर्ग को बैठक में बोलने वा भाग लेने के लिए प्रोधसाहिद करना मानव श्रम के लिए तंसाधन जुटाना और धन की व्यवस्था करना अंचायत में जो भी धन है उसका सदुपयोग करना और हर हिसाब का लेखा जोखा संभाल कर रखना समाज सुधार की दशा में कदम बढ़ाना अपने क्षेत्र के जल जंगल जमीन के संड्रक्षन वासम वर्धन के लिए योजना बनाना वग्राम वासियों के साथ मिलकर इंफ्राकृतिक संसाधनों की जक्षा का प्रयास करना गाउं के विकास के लिए बैठक करना आओ मिलकर काम करें अपने पंचायत का नाम करें मिलकर करें बैठक और हर समस्या का समाधान करें जय हिंद जय भारत झाल